क्या आपको पता है वर्ड्स यानी शब्दों का यूज कैसे करते हैं और सेंटेंसेस यानी वाक्य कैसे बनाते हैं? हम्म, नहीं पता? It's okay. Hello my dear friends, myself Malek Sir. मैं आपके लिए लाया हूं फ्री स्पोकन english कोर्स। आज हमारा सेकेंड वीडियो है और आज हम जानेंगे कि वर्ड्स का यूज कैसे करते हैं और वाक्य कैसे बनाते हैं। So let's begin our topic, partsofspeech, मतलब शब्द भेद के प्रकार। हिंदी में इसे शब्द भेद के प्रकार कहते हैं। अब आप सोचेंगे partsofspeech तो हमने स्कूल लेवल पे पढ़ा था क्लास फर्स्ट या सेकंड में, और हमें थोड़ा बहुत तो आता है, बट फिर भी हम, अ, सही से ना तो english, अ, बोल पाते हैं ना लिख पाते हैं, हमें सेंटेंसेस, अ, जो बनाना होता है वो बना नहीं पा रहे हैं। तो ऐसा क्यों, राइट? तो इसके पीछे मेन रीज़न यही है कि हमने ये जो टॉपिक है partsofspeech, इसे सिर्फ, अ, थियोरेटिकल पढ़ा है, यानी सिर्फ थियोरी फॉर्म में पढ़ा है, प्रैक्टिकल फॉर्म में नहीं पढ़ा है। और यही मेन रीज़न है जिसकी वजह से हम इसे अप्लाई नहीं कर पाते हैं। सो, आज हम partsofspeech theory and practical दोनों के फॉर्म में पढ़ेंगे ताकि हम इसे रियल लाइफ में अप्लाई भी कर पाए। बट फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये समझेंगे कि ये partsofspeech टॉपिक बना कैसे। देखिए, सबसे पहले आप एक, अ, बैकग्राउंड में जाते हैं। अ, देयर आर 26 लेटर्स यानी अल्फाबेट है english LANGUAGE में, ए से लेके जेड तक। आपको तो ये पता ही है, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Total 26 letters होते हैं ए से लेके जेड तक का। यही लेटर्स, यही अल्फाबेट मिलाकर बनते हैं वर्ड्स यानी शब्द, और यही शब्दों से बनता है सेंटेंसेस यानी वाक्य। तो ये तो हमें पता है, वर्ड्स भी हम थोड़ा बहुत मीनिंग पता है, बट सेंटेंसेस ये हमें नहीं पता है कि सेंटेंसेस होता क्या है, सेंटेंसेस का मतलब क्या होता है, सेंटेंस किसे कहते हैं। तो sentence means a group of words, group of words हो इन द राइट ऑर्डर, सही ऑर्डर में हो, विल हैव मीनिंग, मतलब सही ऑर्डर में हो और उसका मतलब हो। Such a group of word is called a sentences. For example, I like ice cream, यानी मुझे आइसक्रीम पसंद है। तो ये इसमें मतलब है, राइट? एक मतलब बन रहा है, इसका मीनिंग है, इसलिए इसको सेंटेंसेस कहा जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस है, right? Okay, let's move further now. So the question comes, what is a partsofspeech? Partsofspeech क्या है? तो क्या है partsofspeech?
Part of speech means words are divided depending on the use. उनके यूज के अकॉर्डिंग डिवाइड किया गया है, उसे कहते हैं partsofspeech. So there are 8 partsofspeech. आप देख सकते हैं 8 partsofspeech है। स्टार्ट विथ नंबर 1, जिसे कहते हैं Noun. Noun को हिंदी में कहते हैं संज्ञा। सेकंड आता है Pronoun. Pronoun जिसे हिंदी में कहते हैं सर्वनाम। थर्ड आता है Adjective, जिसे कहते हैं विशेषण। फोर्थ आता है Verb. Verb, Verb का मतलब होता है क्रिया। फिफ्थ आता है Adverb. Adverb का मतलब होता है क्रिया विशेषण। सिक्स आता है Preposition. Preposition का मतलब होता है संबंध सूचक अव्यय। और सेवेंथ है Conjunction, जिसका मतलब होता है समुच्चय बोधक अव्यय। एंड लास्ट है एट्थ Interjection, जिसका मतलब होता है विस्मयादिक बोधक अव्यय। तो इस तरह से there are 8 partsofspeech. Next video में हम ये 8 partsofspeech जो है वो वन बाय वन एक एक करके बात करेंगे, डिस्कस करेंगे और डिटेल में जानेंगे कि इसका प्रैक्टिकल यूज कहाँ है और कैसे है। हम ये जानेंगे कि हम कैसे अपने english को और ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं with the help of this partsofspeech. तो कैसे करेंगे? वन मोर थिंग, आपने अगर अब तक हमारा वो फर्स्ट वीडियो जो था स्पोकन english का पार्ट 1 जो वीडियो था वो अगर अब तक आपने देखा नहीं है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक, अ, मेंशन किया हूं, आप वो देख सकते हैं। और वन मोर थिंग, तो नेक्स्ट वीडियो में हम ये partsofspeech one by one discuss करेंगे। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक दिस वीडियो, और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe it and click the bell icon, ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स, फैमिली मेंबर्स और कलीग के साथ जरूर शेयर करें ताकि नॉलेज सबको मिल पाए। So thank you for watching this video. Take care, good bye.